आप देख सकते हैं जैसे मेरे face में कुछ spots हो गए है जो कि मुझे बहुत मुश्किल हो रही है और मैं सोच रही है इसको कैसे remove करूं कुछ समझ नहीं आ रहा लेकिन में दमाग में कुछ आया है तो अब मैं इस pack को apply करने जा रही हूं और इसको कैसे बनाते है चलिए देखते ह पेस्ट माक्स बनाने के लिए हमें एक बाउल में 2 टी स्पून मेथी दाना दालना है और उसको पानी में बिगो के राद बर रखना है या तो उसे 5 गंटे या 6 गंटे आप बिगो के रख सकते हैं यूज करने के लिए अब हम मेथी दाने का पानी रिमूफ कर देंगे और मेथी दाने का पेस्ट बना लेंगे फाइनली पेस पैक इस रेड़ी और मैं इसको कुछ इस तरह के से पेस पे लगाऊंगी ये पेस पैक आपके फेस के रिंकल्स, डाक स्पॉट्स, पिंपल और एंटी एजिंग स्किन जैसे की जूरियां होना फेस में यह सब का ध्यान रखती है और यह सकिन को पर्फेक्ट बनाती है इसलिए इसे ऐल-in-one फेस मार्स बोल जाता है जिए त्रूर्भ के सकिन और भी शाइनी हो जाती है स्किन टाइट भी हो जाती है और यह आपके स्किन को ब्राइट भी करती है इस फेस पाक का यूज अपते में दो बार मीन्स ट्वीज अवीग आप कर सकते हैं जैसे कि मैंने फेस पाक लगा लिया है अब मैं आफ्टर 10 तू 15 मिनिट्स इसे रिमूफ करूगी जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा फेस पाक अल्मोस्ट ड्राइ हो चुका है अब मैं इसे रिमूफ करूगी आप डारेक्टली वाश भी कर सकते हैं बट मेरा सडेशन ही रहेगा आप इसको कुछ इस तरीके से रिमूफ करें पहले फिर उसके बाद वाश करें अब मैं फेस वाश करूँगी सो जैसे कि मेरा फेस मुझे बहुत एक लीन और एल्दी लग रहा है सो आप इसे घर पे ट्राइ करें और मुझे बताए कमेंट बॉक्स में प्लीज सब्सक्राइब करें तिल देन बाई बाई सी यू सून